हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अलीशा और आज मैं आपके साथ एक mobile bag share करूंगी जो कि मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे शेयर करने के लिए बोला था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मुझे पहले 12 इंचेस का एक ज़िप चाहिए, उसके बाद फोर बाय थ्री इंचेस के दो प्लेन पीसेस चाहिए और उसके बाद मुझे यहाँ पर सेवन बाय नाइन इंच का वन प्लेन पीस चाहिए।
अब इसके बाद यहाँ पर आपको दो प्लेन पीसेस लेने हैं, यही वाले, और उसके बाद यहाँ पर इसमें से एक प्लेन पीस लेकर ना इसको ऐसे करके हम फोल्ड कर लेंगे। फोर वाली साइड से हमें इसको ऐसे करके फोल्ड करना है और उसके बाद इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे।
तो ये देखिए यहाँ पर मैंने सिलाई लगा ली। अब इसके बाद ना हम इसको ऐसे करके ऐसे करके फ्लैट करके ना इसके अंदर ज़िप को इंसर्ट कर देंगे। ज़िप को इंसर्ट कर देने के बाद अब हम यहाँ पर इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। एंड तक ज़िप को लेकर जाएंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। सिलने के बाद हम इसको सीधा कर देंगे और ये जो हमारा दूसरा वाला है ना, इसको भी हम इसके अंदर ऐसे करके ज़िप को इंसर्ट कर लेंगे और इसके ऊपर भी एंड के ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। अब इसके बाद यहाँ पर हम इसको भी सीधा कर देंगे दूसरे वाले को और अब हम ये वाला क्विल्टेड पीस लेंगे अपना। इसको ऐसे मिडल से हम फोल्ड करेंगे और उसके बाद ऊपर नीचे की तरफ हम मार्क लगा देंगे। ऐसे करके दूसरी तरफ से भी फोल्ड करेंगे और ऊपर और नीचे में हम मार्क लगा देंगे। अब हम ये ज़िप वाला पार्ट लेंगे और उसके बाद हम इसको ऐसे करके फोल्ड कर देंगे। उसके बाद ऐसे बीच में ना ज़िप वाले पार्ट के हम मार्क लगा लेंगे। अब ये जो ज़िप वाले साइड वाले मैंने पट्टी लगाई है ना, ये 1.5 इंचेस के ऊपर इसको आपको मार्क करना है और यहाँ से कट करना है। तो दोनों दोनों ही तरफ से हमें 1.5 इंचेस के ऊपर मार्क करके कट करना है। तो यहाँ पर मेरा दोनों तरफ से स्ट्रैप थोड़ा बड़ा था इसलिए मैंने कट कर दिया। अब इसके बाद ये जो मैंने मिडल में ऐसे मार्क लगाया था ना दोनों तरफ में, अब क्या करेंगे, तो यहाँ पर हमें ये जो ज़िप का मिडल है ना, इसको इसके ऊपर ऐसे मिडल मार्क के ऊपर रखना है और उसके बाद यहाँ पर हमें सिलाई लगा देना है। उसके बाद ऐसे इसको फोल्ड करते करते ना हमें पूरा ज़िप को इसके ऊपर सिलाई कर देना है।
अब इसके बाद ऐसे करके इसको देखिए हम सिलाई लगाते रहेंगे। अब ऐसे करके दूसरी तरफ से भी इसको ऐसे फोल्ड करते रहेंगे और ज़िप को इसके ऊपर हम सिल देंगे। अब हम यहाँ पर दोनों तरफ से यहाँ पर कोर अटैच कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर मैंने एक क्विल्टेड पीस और एक प्लेन पीस को लिया है। क्विल्टेड पीस को प्लेन पीस के ऊपर उल्टा करके रख दिया और सिलाई लगा दिया एक साइड से। उसके बाद मैंने इसको सीधा कर दिया। अब इसके बाद इसको फोल्ड करके ना इसके ऊपर मैंने सिलाई लगा दिया है। अब इसके बाद ये जो स्ट्रैप है ना, इसको मैंने ऐसे जहाँ पर मैंने कोर अटैच किया था वहाँ पर इसके अंदर इंसर्ट किया, या आप चाहे तो पहले भी लगा सकते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पर सिलाई लगा दूँगी। तो अब ये देखिए जो कोर है उसको मैं अच्छे से पक्के तरीके से अटैच कर रही हूँ। कोर को अटैच करने के बाद ये देखिए मेरा सुंदर सा वॉलेट एकदम रेडी हो चुका है। आप इसमें अपना मोबाइल रख सकते हैं। ये देखिए कितना ज़्यादा अच्छे तरीके से आ गया है। इसमें चाहे तो आप इसमें अपना पैसे भी रख सकते हैं। ये कैरी करना काफ़ी आसान है, एक छोटा सा है ना, इसीलिए। तो फ्रेंड्स आज का आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.